दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास टेंथ सब्जेक्ट economics का एक टॉपिक है, आर्थिक विकास और आर्थिक वृद्धि में क्या अंतर है। तो यहाँ पर सबसे पहले तो हम इन दो शब्दों को, आर्थिक और विकास के अर्थ को समझेंगे। अब आर्थिक शब्द का जो मतलब होता है वो होता है अर्थ का, और अर्थ का मतलब होता है पूंजी यानी रुपया पैसा। और विकास का मतलब तो आप सबको पता है, क्योंकि अभी हमने लास्ट वीडियो सतत विकास में विकास के अर्थ को समझा था कि विकास का मतलब होता है तरक्की करना। तो अब यहाँ पर आर्थिक विकास का मतलब हुआ अर्थ का विकास यानी रुपया पैसा पूंजी का विकास। मतलब ये कि जब हम पूंजी से, रुपयों से, पैसों से तरक्की करेंगे तब उसे आर्थिक विकास कहेंगे। तो यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि जब हमारे पास में ज्यादा पूंजी हो, ज्यादा रुपया हो, तब हम आर्थिक विकास करेंगे। अब यहाँ पर मन में एक सवाल आता है कि रुपयों पैसों से हम विकास कब करेंगे और कैसे करेंगे? तो हम आर्थिक विकास तब करेंगे जब हमारी आय बढ़ेगी, हमारी इनकम बढ़ेगी, हमें ज्यादा अर्निंग होगी, तब जाके हम विकास कर पाएंगे। तो यहाँ तक तो आ गया आपके समझ में। अब हम आर्थिक विकास को परिभाषा के रूप में देखते हैं। अब देखो, आर्थिक विकास एक ऐसा प्रोसेस है जिसके अंदर कोई भी देश हो या फिर कोई भी राज्य हो, अब उस देश या उस राज्य के प्रति व्यक्ति की जो आय होती है और फिर उस आय में एक लंबे समय तक जो वृद्धि होती है उससे हम आर्थिक विकास कहेंगे। तो सीधे से शब्दों में कहो कि किसी भी देश के या किसी भी राज्य के हर इंसान की जो कमाई होती है उसमें जो वृद्धि होती है, उसमें जो बढ़ोतरी होती है, उसे हम आर्थिक विकास कहेंगे। अब जो प्रत्येक व्यक्ति की जो आय है उसमें जो वृद्धि हो रही है, उसमें जो बढ़ोतरी हो रही है, वो एक लंबे समय तक, यानी यहाँ पर एक शर्त है कि साल, दो साल, तीन साल नहीं, यहाँ पर एक लंबे समय तक उस आय में वृद्धि होना जरूरी है। तो अब यहाँ पर आपके समझ में आ गया होगा कि किसी भी देश के या किसी भी राज्य के प्रति व्यक्ति की जो आय है उसमें एक लंबे समय तक वृद्धि होना जरूरी है, तभी आर्थिक विकास संभव है, तभी आर्थिक विकास हो पाएगा। अब देखो, आर्थिक विकास का जो मेन उद्देश्य है वो अर्थव्यवस्था के सारे क्षेत्रों में जो उत्पादकता है, जो उत्पादन है, उसका जो स्तर है उसे ऊंचा करना होता है, यानी ज्यादा से ज्यादा उत्पादन करना। क्योंकि क्या होता है ना कि जब किसी फैक्ट्री में, किसी कंपनी में या फिर किसी ऐसी जगह जहां उत्पादन के साधन है और वहां बहुत ज्यादा उत्पादन होने लगा है, तब हमें जरूरत पड़ती है लोगों की, यानी वर्कर्स की। और जब हमें वर्कर्स की जरूरत होगी तब क्या होगा, तब रोजगार बढ़ेगा। और जब रोजगार बढ़ेगा तो लोगों को काम मिलेगा, और लोग जब काम करेंगे तो उनकी आय में, उनकी पूंजी में वृद्धि होगी। तो देखो, अब समझ में आ गया ना अच्छे से कि जब प्रति व्यक्ति की आय बढ़ेगी तो आर्थिक विकास होगा।
अब हम आगे चलते हैं और देखते हैं कि आर्थिक विकास और आर्थिक वृद्धि में क्या अंतर है। तो देखो, आर्थिक विकास और आर्थिक वृद्धि में कोई अंतर नहीं है, क्योंकि इन दोनों को बस एक दूसरे की जगह पर यूज किया जाता है। लेकिन फिर भी arthshastra के कुछ खास विशेषज्ञ जो हैं, उन लोगों के द्वारा इन दोनों में कुछ खास अंतर बताए जाते हैं। अब देखो, एक इकोनॉमिक्स एक्सपर्ट लेडी हैं श्रीमती उर्सला हिक्स। उनके अनुसार आर्थिक वृद्धि जो शब्द है वो आर्थिक दृष्टि से अर्थव्यवस्थाओं के लिए किया जाता है, जबकि आर्थिक विकास जो शब्द है उसका प्रयोग अविकसित या फिर विकासशील अर्थव्यवस्थाओं के लिए किया जाता है। मतलब ये कि आर्थिक वृद्धि उन देशों के लिए यूज किया जाता है जो देश विकसित हो चुके हैं, जो विकास कर चुका है। अब ऐसे देशों के लिए आर्थिक विकास जैसा शब्द तो यूज हो नहीं सकता, क्योंकि वो विकास कर चुके हैं। आ गया यहाँ पर आपके समझ में कि जो देश विकास कर चुका है उसके लिए हम आर्थिक विकास जैसे शब्द का यूज तो कर नहीं सकते। मतलब ये कि जो देश ऑलरेडी विकास कर चुका है, तरक्की कर चुका है, वो अब विकास तो करेगा नहीं, इसलिए उसमें अब जो भी होगा वो क्या होगा, वृद्धि होगी, बढ़ोतरी होगी। और यही वजह है कि आर्थिक वृद्धि का जो शब्द है वो विकसित अर्थव्यवस्था के लिए किया जाता है और आर्थिक विकास शब्द का जो प्रयोग वह अविकसित यानी जो विकसित नहीं हुआ है या फिर विकासशील यानी जो विकास कर रहा है, ऐसी अर्थव्यवस्था या फिर ऐसे देशों के लिए किया जाता है जिनमें हमारा भारत आता है। तो यहाँ पर अब अच्छे से क्लियर हो चुका है कि आर्थिक वृद्धि शब्द का जो प्रयोग है वो विकसित अर्थव्यवस्था के लिए किया जाता है, जबकि आर्थिक विकास शब्द का जो प्रयोग है वो अविकसित या विकासशील अर्थव्यवस्था के लिए किया जाता है।